OnePlus ने अपने Note C4 Lite smartphone को launch कर देया और आज मैं इस smartphone का comparison करने वाला हूं Realme 12 Pro 5G smartphone के साथ मैं आपको बताऊँगा कि अगर आपको इन दोने smartphone में से एक smartphone कीना तो कौन सा smartphone best है और ये comparison दोस्तों आपकी demand पर ही लेकर आएं क्योंकि आप सबको मैंने पहले बता था कि हम OnePlus Note C4 Lite smartphone की comparison series जो है लेकर आ रहे हैं दोने smartphone की अगर मैं प्रेजिंग की बात को तो OnePlus Note C4 Lite एप्रोक्स 20,000 के around देखम जाता है जबकि 12 Pro ही एप्रोक्स 24,000 के around देखम जाता है याने 3-4,000 का easily हमें difference देखम मिलता है लेकिन क्या ही difference हमें specs में भी देखम मिलता है तो चलिए अभी जान लेते हैं सबसे पहले दोस्तों बात करें दोने smartphone की cameras की क्योंकि जो हमने last दोस्तों जो हमने previous comparison किया था वहाँ पर काफी सारे दोस्तों की demand आ रही थी इनके cameras के बारे में बताया करो कि कौन से smartphone का भैजिंग camera मिलता है और यहां पर अगर मैं camera की बात कूं तो बन फ्लस नोट सी फोर लाइट हमें देखम जाता है ड्यूल रे camera के साथ जिसमें primary camera 50 MP, Scandi 2 MP and 16 MP की selfie देखम जाती है सोनी के lenses यहां पर देखम बिल जाती है और यहां पर भी रियर साइड में आपको 4K वीडियो रिकोर्डिंग का option देखम जाता है यहनि एक बात तो पकी है कि दोने smartphone सोनी के lenses के साथ आते हैं तो दोने smartphone की जो camera quality हमें काफी है तक भैतिन देखम जाती है और मैं samples के लिए आपको कुछ camera samples से यहां पर दिखा देता हूँ जिससे आपको यह अंदाजा हो जाएगा कि दोने smartphone में आपको कौन से smartphone की camera quality भैतिन देखम बिलती है जो realme 12 pro है वो आपको थोड़े बैंतिन कलर है यहां पर पुराइट के बार है थोड़ी contrast image यहां पर आपको देखम जाती है और कुछ तक clarity के भी अगर मैं बात करता हूं तो वह भी आपको realme 12 pro में अच्छी देखम जाती है तो और अला अगर मैं conclusion पर आता हूं तो camera के मामले में realme 12 pro 5G smartwatch यहां पर जीत जाता है तो मैं look and design की बात करता हूं तो one plus node c for light हमें देखम जाता है बैक में plane design के साथ देखम जाता है even flat display देखम जाती है dual camera setup देखम जाता है थोड़ा boxy design आपको यहां पर देखम जाएगा और friend side में आता हूं तो यहां पर आपको mid punch world display देखने को मिल जाती है और यह display amoled panel के साथ आती है 218 की peak brightness हम यहां पर देखने को मिलेगी और यहां पर अगर मैं बात करता हूं बैजल की तो वह भी हमें ठीक ठाक कम देखने हम जाते हैं ओवराल जो screen to body ratio smartphone का काफी अच्छा है और डिस्प्ले के व्यूज एंगल हमें देखो मिलते हैं वह भी काफी अच्छे मिल जाते हैं दूसरी तब रियल में 12 pro की बात हूं तो बैक में वीगल लैदर देखने हम जाता है पैनल देखने हम जाता है और 950 निट्स की पीक ब्रैडलस देख मिलती है यहां पर भी व्यूज एंगल की बात हूं तो वह काफी अच्छे हैं आपर मिल जाते हैं तो यह थी दोस्तों दोने स्मार्ट्फण डिस्प्ले मास क निया जो कि हमने आपको बन आपको बताए आपको कौन से अच्छा लगा लेगिन दोने ं निखें घर्ल बात को दोने का यह था बात को दोने स्मार्टवुन इप छक्टिएं आपने और देखने वां इस की डिस्प्ले आच SI लग सकती है लेकिन हाँ one plus node c4 light एक चीज में आपको आगे निकलता हुआ देख मिलेगा वो इनकी outdoor visibility है अगर मैं brightness की बात को तो वो one plus node c4 light में अच्छी रेकम जाती है तो ज्यादा नहीं कोँगा लेकिन कुछ तक आपको one plus node c4 light की display अच्छी मिलेगी बात करते हैं performance and battery backup की और performance की बात करता हूं तो one plus node c4 light में Snapdragon 6zen 3 chipset के साथ मिल जाता है और यहां पर android version की बात कूँ तो android 14 आपको देख मिलेगा UFS 2.2 का storage टैप मिलेगा और दूसरी तफ Realme 12 Pro की बात कूँ तो यह स्मार्टफोन Snapdragon 6zen 1 chipset के साथ मिलेगा android 14 होगा और storage टैप की बात को तो fs 2.2 ही storage टैप मिलेगा यानि बाकी की सब चीज़ें यहां पर से मिलेंगी लेगन अगर मैं बात करता हूं गेमिंग की या performance की वह कुछ तक यहां पर जो आप गेमिंग खेलोगे जो ग्राफिक्स वगरा देखोगे तो वह चीज़े आपको यहां पर 32 देखने को मिल जाएगी तो नोट आउट यहार अगर मैं ग्राफिक्स के लिए आचे बात कूँ तो वन प्लस नोड़ सी फोर लाइट में आपको अच्छा देख को मिलने वाल है लास्ट नोट सी फोर लाइट आपको 5500 एमेच की बैटे के साथ मिलता है जहां पर 80 वोट का फासंगा स्पोर्ट मिलेगा दूसरी तब रियल में 12 प्रो की बात कूँ तो यहां पर 67 वोट का फासंगा स्पोर्ट मिलेगा यानि जो वन प्लस नोड़ सी फोर अब हमारे कोलूजन कि के अगर हमें दोने समार्टों से एक किनाू तो कुछा खरीना चाहिक एक पार सास्मार्टफ़न में लेट हो रिक्वेंट करूंगा जब और आपको प्रोपर ली केमरा की हिसाब करूंगा लेकिन अधर या वियुज आपको चीज़ें थोडई थोड का कैसे लगा आपको comment box में जूरू बताना मिलते हैं लेक्षिन में इसे हैं दोस्तों